नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel nursing school में। तो कैसे हैं आप सभी लोग दोस्तों? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे ही होंगे और इंतज़ार कर रहे होंगे इस वीडियो का। तो आरएमएल की frequent asking questions for the previous year question paper से कलेक्ट किया गया है ये, तो बने रहिएगा चैनल पे और वीडियो पे एंड तक। लाइक भी कर लेना और नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, वीडियो को झटपट जल्दी से स्टार्ट कर लूँगी। And last one more thing इतना चाहूँगी, अगर आपको और भी अपडेट चाहिए तो आप टेलीग्राम, फेसबुक एंड इंस्टाग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं सारी न्यूज़ एंड अपडेट्स लेने के लिए। तो उसका जो लिंक है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको तीनों के लिंक मिल जाएंगे, तो ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. Start कर लेते हैं जल्दी से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है instrument used for measuring the BP. BP को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है उसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं दोस्तों? बीपी एपरेटस। बीपी एपरेटस आप सभी बोलते हैं, मैं भी बोलती हूँ, बट इसका जो रियल नेम है उसे इसे हम बोलते हैं स्फिग्मैनोमीटर। क्या बोलते हैं? स्फिग्मैनोमीटर। ये एक साइंटिफिक नेम है बीपी एपरेटस का, स्फिग्मैनोमीटर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है ये। The next one is the raised serum amylase level. अगर बॉडी में अमाइलेज का लेवल हाई है तो ये डायग्नोज करने में हेल्प करेगा कि पेशेंट को एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस है। ठीक है, एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस की कंडीशन में serum amylase plus serum lipase, ठीक है, आप समझ रहे हैं, दोनों का लेवल बढ़ जाता है, बट क्वेश्चन में अभी अमाइलेज पूछा गया है, तो सीरम अमाइलेज एंड लाइपेज का जो लेवल है वो इंक्रीज हो जाता है पेनक्रियाटाइटिस की कंडीशन में। And next is osmotic fragility is increased in. अब ऑस्मोटिक फ्रेजिलिटी की बात करी गई है कि जो ऑस्मोटिक फ्रेजिलिटी है वो इंक्रीज होता है कौन सी कंडीशन में? हेरेडिटरी स्फेरोसाइटोसिस। ठीक है, हेरेडिटरी स्फेरोसाइटोसिस की कंडीशन में ऑस्मोटिक फ्रेजिलिटी इंक्रीज हो जाती है। The next is the universal precaution is a previous policy. ठीक है, हम पहले हॉस्पिटल में बोला करते थे कि यूनिवर्सल प्रिकॉशन तो लेना पड़ेगा, ठीक है, पेशेंट को हैंडल करते वक्त, बट ये पॉलिसी प्रीवियस हो चुकी है दोस्तों। तो जब नया टर्म आ चुका है वो मैं आपको बता देती हूँ। I hope आप सबको पता ही होगा, आप अपडेट रहते हैं आप हर एक न्यूज़ से।
तो अब इसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड प्रिकॉशन, ठीक है। तो स्टैंडर्ड प्रिकॉशन के नाम से ये जाना जाता है एंड आप सभी डेली की यूज़ में इसे यूज़ भी करते होंगे। And the next is trisomy of number 18 chromosomes, ठीक है। ट्राइसोमी ऑफ नंबर 18 क्रोमोसोम्स जो है उसे हम बोलते हैं एडवर्ड सिंड्रोम। आप देख सकते हैं option number B is Edward syndrome. The next is P wave. आपने तो ईसीजी पढ़ा ही होगा, ये पी वेव है, P Q R S and T wave, P Q R S T. तो अब यहाँ पे बात ये हो रही है, ठीक है, अब यहाँ पे ये बात हो रही है, जो ये पी वेव आप देख रहे हैं ग्रीन हाईलाइट जो मैंने कर दिया, अभी जो पी वेव है ये क्या हमें शो करती है, तो आपको राइट आंसर है एट्रियल डीपोलराइजेशन। डीपोलराइजेशन, ठीक है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट होना, सिकुड़ना, ठीक है। एंड रीपोलराइजेशन का मतलब रिलैक्स होना, ठीक है, मसल्स का रिलैक्स होना इज रीपोलराइजेशन। आपको याद रखने की टेक्निक मैं बता सकती हूँ, एग्जाम्स में आएगा डीपोलराइजेशन रीपोलराइजेशन, आप रीपोलराइजेशन को याद रख लो, री से रीपोलराइजेशन एंड री से रिलैक्स, ओके। तो जब एट्रियल डीपोलराइजेशन होता है तो एट्रियम जो है कॉन्ट्रैक्ट होती है, और जब एट्रियल एंड जब एट्रियल रीपोलराइजेशन होती है तो एट्रियल जो एट्रियम है वो रिलैक्स हो जाती है। Very easy and quick tips to remember this thing. And the next is causes of gastritis. अब गैस्ट्राइटिस का जो कॉज है हमें ये बताना है, तो आप देख सकते हैं गैस्ट्राइटिस किस किस कंडीशन की वजह से हो सकता है। Food poisoning, alcoholism, smoking, excessive use of tea and coffee, इन तीनों की वजह से गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है पेशेंट में। तो all of the above is the right answer. And the next one is newborn. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये नॉर्सेट में भी आया था इस बार, नॉर्सेट 2022 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Normal respiratory rate in newborn आपको पता होना चाहिए, 40 पर मिनट, 40 बीट्स पर मिनट, 40 beats per minute. Next is pernicious anaemia, आपने पिछले वीडियो में देखा होगा, आपको मैंने बताया भी था। परनीशियस एनीमिया जो है किसकी डिफिशियंसी की वजह से होता है, विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है, याद रखने वाली चीज़ें, विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी को ही हम परनीशियस एनीमिया बोलते हैं दोस्तों। And the next is which one of the following is a live vaccine. अब चार में से कौन सी लाइव वैक्सीन है आपको ये बताना है। ये तो किल्ड है, ये भी किल्ड है एंड ये भी किल्ड है, तो ये बीसीजी हो गई हमारी live vaccine. Thank you so much दोस्तों वीडियो को एंड देखने, देखने के लिए। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के पास भी शेयर कर देना, और अगर आप नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों, अपने लिए ही नई नई अपडेट्स लेने के लिए। थैंक यू सो मच, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.